दोस्तों, स्वागत है आप सबका Papa Construction में। इस वीडियो में हम लोग जानेंगे Delhi-Mumbai Expressway के बारे में। Delhi-Mumbai Expressway का फर्स्ट फेज यानी कि दिल्ली से जयपुर सेक्शन 2021 में ही ऑपरेशनल हो जाएगा। Delhi-Mumbai Expressway को इंडिया का लाइफलाइन कहा जाएगा, क्योंकि देश का सबसे लंबा एक्सप्रेसवे के साथ-साथ इस एक्सप्रेसवे में कई सारी यूनिक फैसिलिटीज़ भी होंगी। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा Delhi-Mumbai Expressway के कुछ मेन फीचर्स के बारे में, तो बने रहिए मेरे साथ इस वीडियो में लास्ट तक। दोस्तों, 2025 तक अपने देश में लगभग 7 लाख करोड़ रुपए के बजट से 23 एक्सप्रेसवे को कंप्लीट करने का टारगेट है। वर्तमान में 7 एक्सप्रेसवे under-construction है। मैं बात कर रहा हूँ एनएचएआई की, क्योंकि इंडिया में एनएचएआई के अलावा स्टेट गवर्नमेंट की एजेंसी भी एक्सप्रेसवे बनाती है, जैसे उत्तर प्रदेश में पूर्वांचल एक्सप्रेसवे, गोरखपुर लिंक एक्सप्रेसवे और बुंदेलखंड एक्सप्रेसवे। साथ ही महाराष्ट्र में मुंबई नागपुर एक्सप्रेसवे को स्टेट गवर्नमेंट की एजेंसी बना रही है। उत्तर प्रदेश और महाराष्ट्र की तरह दूसरे स्टेट्स में भी उस स्टेट की एजेंसी भी एक्सप्रेसवे को बनाती है, लेकिन मैं यहाँ पर बात कर रहा हूँ केवल एनएचएआई की, यानी कि सेंट्रल गवर्नमेंट के अंदर जो एक्सप्रेसवे बनाए जाते हैं। तो वर्तमान में जो 7 एक्सप्रेसवे under-construction है एनएचएआई के द्वारा, उसमें सबसे महत्वपूर्ण है Delhi-Mumbai Expressway. Delhi-Mumbai Expressway इंडिया का सबसे लंबा यानी कि लगभग 1350 किलोमीटर का एक्सप्रेसवे है। साथ ही ये इंडिया का सबसे महंगा एक्सप्रेसवे भी है, क्योंकि इस एक्सप्रेसवे का एस्टिमेटेड बजट है लगभग 1 लाख करोड़ रुपए। इस एक्सप्रेसवे के बन जाने से दिल्ली से मुंबई मात्र 12 से 13 घंटे में ट्रैवल किया जा सकेगा, जिसमें अभी 24 से 30 घंटे तक का समय लगता है। इस एक्सप्रेसवे का फेज़ 1 यानी कि दिल्ली से जयपुर सेक्शन सितंबर 2021 तक कंप्लीट करने का टारगेट है। सितंबर ना सही तो दिसंबर 2021 तक ये सेक्शन डेफिनेटली ऑपरेशनल हो जाएगा। दिल्ली से जयपुर सेक्शन अगर एग्जैक्टली बात करें तो सोहना से लालसोट सेक्शन, सोहना हरियाणा में गुरुग्राम के पास है, जबकि लालसोट राजस्थान के दौसा से लगभग 30 किलोमीटर आगे है। यानी कि इसी साल 2021 में ही आप इस एक्सप्रेसवे पर दिल्ली से जयपुर ट्रैवल कर सकते हैं, जबकि ये पूरा एक्सप्रेसवे जनवरी 2023, एग्जैक्टली 26 जनवरी 2023 तक इस एक्सप्रेसवे को कंप्लीट करने का टारगेट है। शुरुआत में ये एक्सप्रेसवे 8 लेन का होगा, यानी कि दोनों तरफ 4-4 लेन का एक्सप्रेसवे होगा, जबकि फ्यूचर में इसे 12 लेन तक बढ़ाया जा सकेगा। और इसके लिए अभी ही ज़मीन एक्वायर करके रख लिया गया है, यानी कि फ्यूचर में जब इस एक्सप्रेसवे को एक्सपेंड किया जाएगा उस टाइम इस एक्सप्रेसवे में लैंड एक्विजिशन की ज़रूरत नहीं पड़ेगी।
Delhi-Mumbai Expressway एक ग्रीनफील्ड एक्सप्रेसवे है, यानी कि नए अलाइनमेंट से ये एक्सप्रेसवे गुजरेगा। ग्रीनफील्ड एक्सप्रेसवे बनाने से मेनली दो फायदा होता है। एक तो पुराने हाईवे के किनारे ज़्यादा डेवलपमेंट हो गया होता है, जिस कारण वहाँ पर ज़मीन अधिग्रहण करना काफ़ी महंगा हो जाता है, जबकि ग्रीनफील्ड एक्सप्रेसवे नए एरिया से क्रॉस करती है तो नए एरिया में यानी कि खाली ज़मीन को अधिग्रहण करना काफ़ी सस्ता पड़ता है। दूसरा फ़ायदा है कि ग्रीनफील्ड एक्सप्रेसवे के बनाने से नए एरिया में भी डेवलपमेंट होगा। ऑलरेडी Delhi-Mumbai Expressway काफ़ी अनडेवलप्ड एरिया जैसे कि हरियाणा में मेवात, मध्य प्रदेश में रतलाम, गुजरात में दाहोद जैसे अनडेवलप्ड एरिया से क्रॉस करेगा और एक्सप्रेसवे के बन जाने से ऐसे एरिया में इकोनॉमिक एक्टिविटी बढ़ेगी और डेफिनेटली डेवलपमेंट होगा। Delhi-Mumbai Expressway इंडिया ही नहीं एशिया का पहला एक्सप्रेसवे होगा जिसमें एनिमल के लिए ओवरपास बनेगा। एनिमल ओवरपास वैसे दिल्ली देहरादून एक्सप्रेसवे में भी बनने वाला है, लेकिन Delhi-Mumbai Expressway में सबसे पहले बनेगा। साथ ही इंडिया का पहला आठ लेन का सुरंग भी इसी एक्सप्रेसवे में बनेगा। ये सुरंग राजस्थान के फेमस मुकंदरा सेंचुरी में बनाया जाएगा। आठ लेन के साथ साथ ये इंडिया का पहला सुरंग होगा जिसमें 120 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से गाड़ियां चलेंगी। सुरक्षा के दृष्टिकोण से Delhi-Mumbai Expressway में दोनों तरफ छः फीट ऊंचाई की दीवार बनाई जाएगी ताकि कोई भी एनिमल या फिर पेडेस्ट्रियन इस एक्सप्रेसवे पर एंट्री ना कर सके। Delhi-Mumbai Expressway पर 93 प्लेसेस पर वे साइड एमिनिटीज़ बनेगा, जहां पर resorts, restaurants, food courts, hotels, motels और फिलिंग स्टेशन सहित सारी वर्ल्ड क्लास फैसिलिटी अवेलेबल होगा। साथ ही इस एक्सप्रेसवे पर हेलीपैड और फुल्ली इक्विप्ड ट्रामा सेंटर भी बनेगा एक्सीडेंट विक्टिम्स के लिए। Delhi-Mumbai Expressway पर इलेक्ट्रिक ट्रक्स और दूसरे इलेक्ट्रिक व्हीकल्स के लिए सेपरेट इलेक्ट्रिक हाईवे लाइन बनाया जाएगा। इलेक्ट्रिक हाईवे के बारे में अलग से मैं एक डिटेल वीडियो बना दूंगा। Delhi-Mumbai Expressway के बारे में कुछ और इम्पोर्टेंट पॉइंट्स को देखिए। इस एक्सप्रेसवे के लिए लगभग पंद्रह हज़ार हेक्टेयर ज़मीन अधिग्रहण किया गया है। इस एक्सप्रेसवे में पाँच लाख टन स्टील यूज होगा। ये इतना ज़्यादा स्टील होता है कि हावड़ा ब्रिज के जैसे बीस नए पुल बनाए जा सकते हैं इतने स्टील से। इस एक्सप्रेसवे के किनारे दो मिलियन यानी कि बीस लाख पेड़ लगाए जाएंगे। ऑलरेडी गवर्नमेंट का प्लान है ग्रीन हाईवे डेवलप करने का। Delhi-Mumbai Expressway इंडिया के डेवलपमेंट में खासकर मोबिलिटी के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है और अगले कुछ महीनों में यानी कि दो हज़ार इक्कीस में ही इस एक्सप्रेसवे का फर्स्ट फेज कंप्लीट हो जाएगा। अगर Delhi-Mumbai Expressway के बारे में आप कुछ और जानना चाहते हैं या इसके बारे में आपके पास कोई इन्फॉर्मेशन है तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा।
अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोज़ को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिए। साथ ही इस वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और दूसरों को भी शेयर कीजिए। पूरा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।